So guys, are you excited? Because I surely am. जो हमारा Unacademy के ऊपर कॉम्बैट का scholarship टेस्ट होता था उसमें हमने कई सारे बड़े-बड़े बदलाव किए हैं और ये बच्चों की ही डिमांड के चलते हुए, बच्चों से ही फीडबैक को लेते हुए ये वाले बड़े-बड़े बदलाव किए गए हैं। अभी तक क्या होता था कि आपको कॉम्बैट में पूछे जाते थे 56 क्वेश्चंस और 56 क्वेश्चंस में आपको यहां पर प्रिपेयर करने पड़ते थे 7 सब्जेक्ट्स। UPSC के सारे के सारे सब्जेक्ट्स में से आपसे सवाल पूछे जाते थे। लेकिन अब यहां पर आपके लिए जो पेश किया जाएगा वो किया जाएगा एक नया तरह का कॉम्बैट। जी हां, आपके सामने है अब सब्जेक्ट स्पेसिफिक कॉम्बैट आपके लिए यहां पर प्रस्तुत किया जा रहा है, जिसमें कि आपके जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस हैं वो भी कम हो जाएंगे, जो टाइम है वो उतना ही रहेगा, यानी कि पर क्वेश्चन जो आपको टाइम मिलने वाला है वो सडनली आपका बढ़ जाएगा। और इसमें जैसा कि आप देख सकते हैं क्वेश्चंस मेरे द्वारा भी बनाए गए हैं जो कि आपका इस पर्टिकुलर संडे को कॉम्बैट होने वाला है। दोस्तों, इस छोटी सी वीडियो के माध्यम से मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा कि मेरे द्वारा जो बनाए गए सवाल हैं उनका यहाँ पे सिलेबस क्या है, कौन से कौन से एरियाज को हमने टच अपॉन किया है और उनका डिफिकल्टी लेवल क्या है। तभी हम यहां पर आपका जो स्कोर है और Rank है उन दोनों चीजों को कॉम्बैट में इंप्रूव करवा पाएंगे। और मैं ये चाहता हूं कि मेरे से जो पढ़ने वाले बच्चे हैं उनको कॉम्बैट में काफी अच्छी Rank मिले, सो that उनको Unacademy की तरफ से scholarship मिलने का मौका भी मिल सके। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, सबसे पहले तो आपको रिमाइंड करवा दूं कि आने वाले 3 अक्टूबर यानी कि आने वाले रविवार के दिन आपको हिस्सा लेना है इस पर्टिकुलर कॉम्बैट में using my unique referral code ANIUPSC। Totally free of cost test है। आपको एंट्री लेने के लिए एक कोड पूछा जाएगा जहां पर आपको ANIUPSC code का इस्तेमाल करना होगा। और आपको बता दूं कि ये टेस्ट सुबह 11 बजे होने वाला है और इसमें आपके जो टॉप रैंकर्स होंगे उनको मिलने वाली है Unacademy की scholarship. उसके बाद 4 टू 10 और 11 टू 50 और 51 टू 500 को आगे जाके कुछ कुछ डिस्काउंट्स मिलने वाले हैं। अगर बात करें कि मैंने इसमें कौन से कौन से टॉपिक्स को कवर किया है, दोस्तों मैंने कुल मिला के जो 10 सवाल पेश किए हैं वो बेसिकली ये वाले जो आपके टॉपिक्स हैं, ये वाले जो 5 टॉपिक्स मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं, इनके अंदर से इनको कवर करवाया है। फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक मानता हूं मैं। हर साल UPSC में मिनिमम आपको एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा ही मिलेगा। इस पर्टिकुलर टेस्ट में भी मैंने 2 क्वेश्चंस फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया के इंक्लूड करवाए हैं जिनका की डिफिकल्टी लेवल मॉडरेट है। और अगर हम बात करते हैं नेचुरल वेजिटेशन और सॉइल्स की, तो वहां पर भी कहानी लगभग सिमिलर है। अगर आप देखेंगे पिछले 5-6 साल का जो UPSC पेपर का पैटर्न है उसमें कम से कम एक सवाल वेजिटेशन का और कम से कम एक सवाल आपको सॉइल्स का देखने को मिलता ही मिलता है। तो उसी पैटर्न को फॉलो करते हुए मैंने भी यहाँ पे एक एक सवाल दोनों ही सॉइल्स और नेचुरल वेजिटेशन के को लेकर इंक्लूड करवाया है। और आपको हिंट दे दूं, जो सबसे हमारा स्टैंडर्ड सोर्स है ट्वेल्थ क्लास की जो एनसीईआरटी और इलेवेंथ क्लास की जो एनसीईआरटीज हैं उसी के बेसिस पर हमने इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को तैयार कर है और यहां पर इसका भी जो लेवल है वो मॉडरेट ही है। इसके बाद जियोमॉर्फोलॉजी का जो हमने एक बहुत ही सिंपल सा बेसिक सा क्वेश्चन इंक्लूड किया है from the topic of structure and interior of earth, इसको जाकर भी आप लोग बड़ी आसानी से अटेम्प्ट कर पाएंगे। उम्मीद करता हूं कि इसमें आपका जो एक्यूरेसी लेवल है वो एकदम हंड्रेड परसेंट होगा। एंड उसके बाद हमने थोड़ा सा एक हटके सवाल पूछा है ओशनोग्राफी का। पिछले कुछ सालों में upsc का जो फोकस है वो ओशनोग्राफी को लेकर काफी बढ़ चुका है। इसमें मैंने थोड़ा सा सवाल यहां पर टेढ़ा है, ट्रिकी है, लेकिन आसान है। टेम्परेचर, सैलिनिटी और डेंसिटी को लेकर ये वाला क्वेश्चन पूछा गया है। तीनों के तीनों काफी इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स होते हैं। इन्हीं तीन चीजों के आधार पर एक बड़ा ही सिंपल सा लेकिन ट्रिकी क्वेश्चन आपके लिए पेश किया गया है। फाइनली जो मेरा पूरे कॉम्बैट में दिया जाने वाला टफेस्ट क्वेश्चन है that is from the topic of climatology, जिसमें कि मैंने फ्रंट्स, जेट स्ट्रीम्स और साइक्लोन्स के टॉपिक को कवर किया है, जहां पर आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना होगा। तो ये वाले क्वेश्चंस हैं जो कि आप देखने वाले हैं मेरी तरफ से इस आने वाले कॉम्बैट में। अगेन आपको बता दूं, जुड़ना बिल्कुल भी नहीं भूलना है। अगर किसी प्रकार की डाउट्स हैं कि किस तरीके से जुड़ना है और, अ, कहां से आपको डाउनलोड करना होगा वगैरह वगैरह, तो आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं using this particular Telegram channel. आपको फिर से एक बार रिमाइंड करवा दूं कि ये वाला जो टेस्ट है दोस्तों, ये केवल एंड्रॉइड की ऐप के ऊपर ही होता है, आईओएस की ऐप के ऊपर नहीं होता है, लैपटॉप पे नहीं चलेगा, केवल एंड्रॉइड की ऐप पर ही चलेगा। अगर Unacademy App नहीं है तो जल्दी से डाउनलोड कर लो और इस पर्टिकुलर टेस्ट में एनरोल कर लो। You have to use this particular special referral code ANIUPSC in order to enroll in this free Unacademy UPSC CSE Combat Scholarship Test. Thank you for your time. Stay tuned and stay safe.